हेलो दोस्तो दोस्तो आज हम सीखेंगे कि पेमेंट की एंट्रीज कैसे करें जिससे भी हम परचेज लेते हैं अपनी और लेने के बाद उनको हमें पेमेंट करनी होती है या फिर हमारे जो भी एक्सपेंसेज हैं उस एक्सपेंसेज को हमें मेंटेन करना है तो उसके लिए भी ये में payment के entries करनी होती हैं तो आज हम देखते हैं कि payment के entries कैसे करें और किस तरह से उसको कर जाता है practically आप देखें अब इसके लिए भी आपके पास दो option है कि आप दो option के through अपनी purchase के entry को open कर सकते हैं पहला option यह है कि आप अपने accounts के menu के अंदर जाके सबसे पहले यह voucher entry और voucher entry में आप payment में जाके payment को ही चूज करें जैसी आपने payment को चूज किया और आपके पास entry open हो गई पहला दो option यह है कि आपको अपने mark के dashboard पर ही जो shortcut buttons होते हैं वहाँ पे आपको payment का option दिखेगा आप इस पे click करेंगे और दो जाके अब जैसे date फिल कर लेंगे तो यह laser open हो जाएगा और laser open हो तो सभी तरह के laser यहाँ पर open हो जाएगे अब आपको यहाँ पर चूज करना है क्योंकि आप जिसक 12,75 रुपे हैं जो कि मैंने पिछली purchase में लिये थे अब जैसी आपने इस पर एंटर किया तो आपने कितनी payment इनको करी अब सबोस कि मैंने इसको 10,000 की payment करी है और जैसे अब उस amount को डालेंगे तो यह bill adjustment open हो जाएगा और आपको बताना है कि यह जो 10,000 की payment है यह किस against में दे आप जैसे एंटर करेंगे तो इनके जितने भी बिल एंटर हुए होंगे तो वो सभी आ जाएंगे आपर जैसे कि यह bill इसका एंटर हुआ है जो कि 28 तारिक का इसका बिल है और 12,75 रुपे का इसका बिल है तो यह मैंने चूज कर लिया इसको मैंने इससे adjust कर दिया उसके बा लेगा कि अगर आपको mode change करना है तो space bar का बटन दबाए जिससे हम space देते हैं keyword में उस space के बटन को दबाना है और यहाँ पर आपके payment mode यहाँ पर जो आपका payment mode है वो open हो जाएगा अब suppose कि मैंने इसको ICI bank से payment दे थी मैं इसको यहाँ पर choose कर लेता हूँ और उसके बाद जो भी check number आपने दिया या NFT करी है या IMPs किये उसका number आप यहाँ पर डाल देंगे उसके बाद आप इसको enter enter करके save कर देंगे तो बहुत simple है payment की entry करना अब हम यह भी check कर लेते हैं कि जो भी हमने payment की entry करी है उसके विहाब पर जो laser है हमारा उसका amount adjust हुआ है तो उसके लिए हम यहाँ पर आजाते हैं books के अंदर और books में और लेजर और मेरी जो पार्टी थी वह SB trader देखिए तो पहले जो इसका balance था वह 12,75 का था लेगिन अब जो इसका balance है वह 20,75 का है अब मैं इस पर enter करके details भी देख लेता हूं तो देखिए कि यह 28 सारी को purchase बिला जिस तरह से मैंने इस पार्टी को payment करी है अगर उसी तरह से अगर कोई आपका expense का लेजर है उसको payment करने है तो वह भी same entry ऐसी ही होगी बस उसमें आपका लेजर चेंज रहता है और लेजर आपको expense indirect और डारेक्ट में बनाना होता है आई होब कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि payment के इंट्री कैसे करें ऐसी ही आप हमारे साथ बने रहे हम सरल तरीके से आपको बताने की कोशिश करते हैं